हाई फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं दही वडे दही वडे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ दो कप उड़त की दाल या फिर माश्ट की नाल राद भर के लिए मैंने इसे भिगो दी थी और 4-5 मैंने हरी मिर्चे ले ले ली हैं और यह मैंने लिया है अदरक का पेस्ट में पास अद्रक का पेस्ट रखा वाता है इसलिए मैं इसके अंदर अद्रक का पेस्ट की उस करूंगी इसे डालकर मैंने इसे पीस लिया है अगर आपके पास अद्रक का पेस्ट नहीं है तो एक इंच का तुकड़ा आप अद्रक का ले और इन सब चीजों को एक it. चुममच बढ़ा इक चमच देकं लाल मिर्शी पाउदर की चमच आउए अपने डीना-च्राइल डाल वी दें लूड़ सब्सक्राइब से दिलया है। जूर और यह लुड़ को आप थे यह उए दिदर US थे. यह एकड़े दुन रूर्पी शे काम में टाउहaćे underwater चाहिए फिर मैंने रिफाइंड ओयल को मैंने गरम कर लिया है और चमच की मदद से मैं इसको इसके अंदर डाल रही हूँ यह देखिए यह डालते ही फूलना शुरू हो गये हैं आपको इने फ्राय मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही करना है स्लो फ्लेम पर नहीं करना है स्लो फ्लेम पर करने से क्या हूँ था ओईल बहुत जादा इसके अंदर के पहुच जाता है यह देखें, अलट पलट के आपको इसको फ्राइ कर लेना है, बड़ी ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही ज़ादा अच्छे बनते हैं यह, यह देखें, अब यह ब्राउन हो चुके हैं, और हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे, इसी तरीके से मैं second batch भी अपना fry कर लूँगी, आप इसको हाथ से भी fry कर सकते हैं, हाथ से भी ड़ाल सकते हैं, पर उसमें क्या होता है, आपको बार-बार हाथ अपना पानी में डालकर, साफ करके फिर से उसको पकड़ना होगा, क्योंकि हाथ से बहुत ही ज़ादा चिपकती ह इसलिए मैं अक्सर चम्मत से ही डालती हूँ यह देखिए कितनी अच्छी तरीके से फूल रहे हैं यह और यह देखिए कितने अच्छे यह बनके त्यार हुचुके हैं और इधर सेकेंड बैच के भी मैं फ्राइ कर लूँगी इन्हें भी निकाल लेंगे हम यह देखिए इसी तरीके से हम सारे अपने दही वड़े फ्राइ कर लेंगे मैंने यहाँ पर नॉर्मल पानी ले लिया है और यह जो वड़े हमने बनाये थे इन्हें बिल्कुल रूम टेंप्रेचर पर बहुत ही अच्छे ठंडे हो चुके हैं फिर मैं इसको इस पानी में डाल देंगे आपको एक बात का धिहान डालना है गरम गरम बड़े पानी में नहीं डालने है उससे क्या होगा बाहर से तो उसके अंदर पानी आ जाएगा पर अंदर वो बहुत ही ज़ादा हार्ड हो जाते हैं इसलिए रूम टेंपरेचर पे ल नमक और यह डाल रही हूं मैं चीनी चीनी डालूंगी टू टेबल स्पून के करीब और इसको एक मिनट के लिए अच्छी तरीके से फेट लेंगे हमें मिक्सर में हाथ से भी आप यह काम कर सकते हैं पर जल्दी यह मिक्सर में हो जाता है फिर मैं एक एक वडो के अंदर से पा पानी कुछ लोग नहीं इसका न्यकालते हैं डंग से लस्तपर का यहां ठीघक त्टा वह इंदर से पानी पानी से निकलते है तो अच्छा नहीं लगते हैं ले वासे Bernard मेंको पानी में नाब xu़ोकर इसको मैं दही में भीडो अब यह देखिये पानी से निकालकर एक्ड़ दही थी है इसके अंदर मैंने विगो दिया है और उपर से बुनावा जीरा मैंने उसको पीस दिया था वह उपर से मैं डाल दूँगी यह डाला मैंने लाल मिर्ची पाउडर और अब हम एक एक करके दही वड़े निकाल लेंगे कटोलियों में सर्फ करने के लिए बड़ी आसान सी रेसिपी है आप लोग भी से जरूर ट्राय करें बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट आते हैं एकदम सॉफ्ट बनता है यह यह देखिए हमने निकाल लिए हैं दही इसक पर डाल देंगे इमली की चटनी इमली की चटनी अल्रेडी मेरे चैनल पर डली हुई है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आपको मेरा यह चैनल विशाडिश पसंद आया हो तो प्लीज लीवा कमेंट सब्सक्राइब लाइक और शेयर थ